तो अगर समझते हैं कि बारिश ना होती तो 402 पर भी जाते और कितने खुशी है इस जीत पर बिसमिल्ला रहमान रहीम देखें बिलकुल अगर हमारे लिए तो हर मैच अभी जीतना जरूरी है तो हमारा माइड प्लैन यही था कि पहले चार और सही बाल डूबॉल उसके बाद जो 400 का टार्गेट है हर टाइम पर उस चाहए है क्योंकि हमने कल से देखा था कि बारिश हो सकती है मैच में तो हमारा यही प्लैन था कि हर टाइम जो है वह एवरेज हमारे ऊपर ही रहे और अ कोई हो रहा था तो मेरे हाल में हम लोग इसको चेज कर सकते थे हैं अगर इसी क्वेश्चन से कंटिन्यू करूंगा कि टॉस से लेकर एंड तक जो प्लैनिंग थी क्योंकि हमने देखा एक परचा भी आया था अंदर से प्लैनिंग का कितना ज्यादा फैक्टर था इस वाले मैच में पर्टिकुलर्डी रेंड और हर चीज़ आप लोगो ने पहले से कितना सोचा वाता चीज़ों देखें जिसे मैंने पहले बताया कल से ही हमारे मांड में यही था कि बारिश होगी और यह था कि 15 और के बाद बिलकुल हम लोग ने अंदर मैसेज बेजा तो बिलकुल प्लैनिंग बहुत जरूरी होती है इस स्टेज पर अगर आप खेलते हैं तो प्लैनिंग के बगएर बड़ा मुश्किल होता है और बिलकुल हमारी कल भी हम लोग ने प्लैन किया था और आज भी हम लोग उसी तरीके से और बाई और चल रहे थे थोड़ा साइड लाइन्स पर भी थे ने जब आपका थोड़ा चल रहा था थोड़ा दिक्कट चल रहा था तो बिलकुल मैं जो आफ ताइम था उसमें काम कर रहा था अपनी फिटनेस के ऊपर भी क्योंकि मेरी इंजरी भी चल रही थी और उससे पहले एशिया कप भी मेरा मेरा मेरे हाल में तीस रिंज मेरे हाइस थे तो अच्छा टाइम नहीं चल रहा था तो उसमें चले हैं आपने सवाल पूजा तो बीच में में चला गिया जो हमारे फिल्डिंग कोच है अफ्ताफ खान उनकी एकेडमी है पिशावर में तो उन्होंने कहा कि आप स्ट्रगल करते हो बहुत जा हैं तो उस पहले प्रेंटिस पर आते हैं तो धूर कर रहे हैं और हर कोई मेहनत कर आधा है यह नगी हो यह तो एंस लेवल पर हर कोई अपनी दरेश देने की कोई घ्रिछ थे लेकिन मेरे हाँ में मैं अज लगी था किvate ये कारफर्स की ब में जब चार पे अब्दुला शफीक आउट हो गए थे पाकिस्तान की पहली विकेट गिर गई थी बाबर आए थे तो फिर क्या प्लैनिंग आप लोग कर रहे थे क्योंकि उस टाइम प्रेशर था पाकिस्तान पर किस तरह से आपनी गेम को का मुमेंटम बनाया और अपनी हो जाता है कि विकेट किस तरह कहल रहा है तो जब अब्दुला शफीक ने पहला और कहला तो उससे मैंने पूछा पिर जब मैंने दूसरा कहला तो प्लैन हमारे यह बना कि यार विकेट बहुत ज्यादा अच्छा है बैटिंग के लिए तो हम लोग जो पहले चार और है इस कि यह हो गया था कि विकेट इतना अच्छा है कि यह 400 स्कूर चेज हो सकता है वकर आपने बात किया एशिया कप के पहले जब आपका फॉर्म अच्छा नहीं था क्या आपने किया कैसे वर्क किया पेशावर में वोल्ड कप आने के बाद एक मैच खेले आपने उसके बाद ए है एक मैच के बाद इंजुरी हो जाता है देन दे प्रॉसेस तो काइंड अफ कम बाक अगें उसके बारे में थोड़ा बात कीजिए अब हर को यह अगर परफॉर्म करता है या बड़ी निंग खेलता है तो यह कहता है कि आरे मैंने यह किया मैंने वो किया लेकिन बिलकुल अग। जब मुझे टाइम आफ मिला तो यह था कि मैंने रिस्ट नहीं किया था जैसे ही मैं किया तो दो दिन गर पे रहा उसके बाद पिर पिशाओर चला गया और वही जो कोच ता वो पिर मेरे साथ क्योंकि मेरे गर के साथ भी अगेडमी है तो वो मेरे साथ पिर कोच है अखताब खान और जो उनकी एकेडमी है उसमें इबराहिम लडगा है मैं उनको डिकेड़ करूँगा क्योंकि जो उन्होंने खामिया देखी थी और वो मेरे साथ शेयर कर रहे दे और जितना उन्होंने मुझे टाइम दिया को यह इतना कोई देता नहीं है तो ऐसे लो obviously going through a rough patch and then a lot of talks about Condor Tigers 92, same thing started coming up again so as a team, how do you do you think that, okay, this 92 can always, can you does the team draw inspiration from that or do you guys prefer not to draw inspiration from that rather than just win and forget about it the good thing about our team and management is that they stay positive they always stay positive and they never show us that we are out of the tournament so they back each and every every guy and we still believe that we can play the semi-finals and also finals but let's see because now we are also looking to the Sri Lanka and New Zealand game so we are hopeful that that will go to go our way अगर बड़िया के लिए आज हिंदी में एक कहावत है कि देरा है दुरूस्त आए लेकिन आए तो क्या है यह क्या है कि आप पिछला T20 World Cup अगर ऑस्टेलिया में देखे तो शुरुआत एक्दम स्लो थी लेकिन उसके बाद जब आप ऐसी पुजिशन में आ जाते हैं कि जीतना है तो यह जिगर कहां से आता है पाकिस्तान टीम में हर वर्ल्ट टॉर्नमेंट में हमें देखना को मिलता है तो यह कहां से आता है देखें यह जितनी भी टीम है तो बहुत ज्यादा टैलेंटिड लड़के हैं क्योंकि हम लोग भी हर जगा खेलते रहते हैं और आप अगर पहले से लेकर आखिरी तक देखें तो लेकिन हम लोग मेरे हाल में एक रिदम चाहिए होता है जो कि कभी गर हम लोग लूज कर ले है वो अच्छा करने जैसे पिछले मेंच में हमारे बॉलर्स ने बहुत अच्छा किया था इसमें भी अगर आप देखें तो बॉलर्स ने बड़ा अच्छा कम बेक कराई कि जिस तरह विकेट खेल रहा था तो मेरे हाल में हमने जो है तीस चालिस से उन से कम बनवाएं तो और लेकिन में चीज़ यह कि रिदम की है और अभी हमें हमें वो रिदम मिल गया है पता नहीं अगर पहले यह सवाल हो गया हूब तक हम क्योंकि हम जीद के बाद पाकिसान चैनल से जशिंद आदम उसमें शामल थै बट जब जहन में यह था कि नेट्रनिट को भी मैंटें क करना है और वो सारे कैल्कूलेशन लिकिश चल रहे हैं थोड़ा अगर यह बात हुई नहीं तो अगर दोगर दोगर ऑर उस तरीके से हमें हर और के बाद या दो और बाद हमें मैसेज भी आता था और बिलकुल हम लोग यही प्लैन कर रहे थे किस तरीके से हम लोग हर टाइ पर जो है वो डप और लूइस पर इन से आगे हो सकते हैं और जब हम आगे गए हमारे जब दस और आगे हुए तो फिर हम लोगों ने अगर आप ने देखा तो बोल्ट के और पर हमने कोई ड्राइ भी नहीं किया क्यों हमें आलड़ी पता था कि बारिश आ रही है और हम लोग अलड़ी आगे हैं तो यह हमारे बिल्कुल माइंड में था कि अ झालड़ी आगे हैं